शर्मा जी, सिर्फ एक एक मिनट में मैं ये जानना चाहूंगा कि दायित्व किसका है, विकल्प और दायित्व।
जी। देखिए, विकल्प और दायित्व दोनों सबसे पहले तो लेखकों का, हम लोगों का है, और जो समाज के जो जिम्मेदार लोग हैं उनका भी है। जैसे हिंदी के क्षेत्र में जो मुद्दे आए हैं अभी सामने, जिनकी चर्चा हो रही है, हम समझते हैं कि सारी सही है कि सारी बोलियों के विकास से ही हिंदी का विकास संभव है, लेकिन तब तक जब तक हिंदी की बोलियां हिंदी के साथ हैं। पिछले लंबे समय से कई हिंदी की बोलियां, भोजपुरी और राजस्थानी दो खास तौर पर, संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करना की मांग कर रही हैं। अगर ये शामिल हो गई तो हिंदी से अलग हो जाएंगी, कट जाएंगी। जैसे एक परिवार में चार भाई रहते हैं, चारों एक साथ हैं तो ताकतवर हैं, घर बंट जाएगा तो कमजोर पड़ जाएंगे। मैथिली भी हिंदी की एक बोली थी, 2002 तक आठवीं अनुसूची में शामिल हो गई तो हिंदी से अलग हो गई। और सबसे बड़ी चीज ये है कि हिंदी की ताकत जनसंख्या है। अगर ये अलग हो गई भोजपुरी और राजस्थानी तो उतनी जनसंख्या हिंदी से घट जाएगी। अगर तमाम सारी बोलियां इस तरह से अलग होती रहीं तो हिंदी खत्म हो जाएगी। इस चीज को सोचना चाहिए, यानी सारी बोलियों में सब रचा जाए, घर बांटने की बात ना हो, पहली चीज ये। दूसरी चीज ये है कि हिंदी इतनी बड़ी भाषा है, इतनी दूर तक फैली हुई है कि इसमें उदारता बहुत जरूरी है। संशोधन, जैसे हजारों लफ्ज आए हैं, नए आ जाएं, क्या डर है, पचा लेगी उन्हें हिंदी की है जिंदा जुबां हिंदी। ये दृष्टिकोण होना चाहिए। हिंदी एक जिंदा जबान है। सहजता, सरलता, कहीं से कोई शब्द आते हैं उनको उदार होकर के स्वीकार करना, ये बहुत जरूरी है। ऐसा होगा तो हिंदी जिंदा रहेगी। तकनीक में खासतौर पर राजभाषा के क्षेत्र में, राजभाषा तो हिंदी है, लेकिन वो भाषा इतनी गरिष्ठ हो चुकी है को कि आम जनता को अंग्रेजी ज्यादा आसान लगती है। अब इसका पूरा इतिहास है कैसे इतनी बिगड़ गया मामला।
जी जी
जी जी समझ गए, समय नहीं है, धन्यवाद।
जी ऋषि जी आप।
मुझे लगता है सर कि आ, हमें लौटना होगा, साहित्य की ओर लौटना होगा, गांव की ओर लौटना होगा, परिवार में लौटना होगा। और ये जो हमारी गति है ना, जो फास्ट, ये रील वाली जो गति है, दो मिनट वाली, तीन सेक, तीस सेकेंड वाली, इस गति को थोड़ा ठहराव में बदलना होगा। और ये जब हम ठहरेंगे, ठहर के सोचेंगे, अपने आंगन में जाएंगे, उस गांव के, पुराने गांव के पुराने घर में जाएंगे, महसूस करेंगे, तो बहुत कुछ हमारा ठीक हो जाएगा, ऐसा मुझे लगता है। और एक बात मैं तात्कालिकता के संदर्भ में कहूंगा कि तात्कालिक और ये अमर होने की जो लालसा है वो आप तब तक अमर नहीं होंगे जब तक कि आप ये तात्कालिकता से अपने को नहीं बचाते हैं। गुरुदेव टैगोर कहते हैं कि जब मैं नहीं रहूंगा तो मेरा साहित्य रहेगा, इस रास्ते पर मैं नहीं रहूंगा लेकिन इस पर मेरे कदमों के निशान होंगे। तो आज के साहित्यकार को पूरे आत्मविश्वास के साथ रचना चाहिए। आखिर में एक और बात कहूंगा कि मैं अध्यापक हूं और हम अध्यापकों को सभा सेमिनार में कम जाना चाहिए, क्लास में ज्यादा रहना चाहिए और बच्चों के भविष्य में अपना भविष्य देखना चाहिए। बस इतना ही।
<laughs> धन्यवाद। प्रियंकर भाई साहब, आप।
देखिए, हमने भाषा बोली इसके संबंध में अपनी एक राय आप सबके सामने रखी। बहुत सारे भाषा के भाषा के जो प्रेमी हैं वो ये सोच सकते हैं कि भाई बोलियों के लिए क्या किया जा सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर हमारे जितने विश्वविद्यालय हैं वो जिस इलाके के हैं वहाँ अगर वो हिंदी की जो बोली है उसको भी अपने पाठ्यक्रम में शामिल कर लें। मान लीजिए भोजपुर इलाके के जो भी विश्वविद्यालय हैं वो अगर हिंदी या अंग्रेजी या संस्कृत में कोई एमए करता है, अगर एक पर्चा वहाँ की जो बोली है उसका भी रहे, तो मुझे लगता है कि हम कहीं ना कहीं उनसे जुड़े रहेंगे। हमें उन्हें छोड़ना नहीं है। और उनका जो एक अलग दिखने का जो उनका जो एक आ, उनके अंदर एक भाव जाग गया है, हमें उनको अपने साथ ही रखना है, क्योंकि दोनों एक ही नाव पर सवार हैं। बोली और भाषा कोई बहुत अलग चीजें नहीं है, एक ही चीजें हैं, उनके लक्षण भी एक जैसे हैं और उनका जीवन मरण जो है वो साझा है। तो मुझे लगता है कि हिंदी का जो संयुक्त परिवार है हमें उसे बचाए रखना है।